आप सब को पता है कि इंडिया और नेपाल की तालुकात एक दफा से फिर इसे खराब हो चुके है और इसके अंदर बहुत सारी चीजे हैं जिसमें केपी शर्मा, ओली और इस जैसे अंकरेंगे मामला और बॉर्डर मामला थे आप सब को पता कि नेपाल का जो बॉर्डर इंडिया और नेपाल की तरफ से इंडिया नेपाल के उपर इल्जामात लगाता है नेपाल उनके उपर इल्जामात लगाता है आप प्रॉब्लम्स भड़ रही है इसता इसता से तो आप लोगों को रिपोर्ट देना लाजमी होता है तो पहले आपके साथ शेर करते हैं कि बॉर्डर के जो मामलाथ है बॉर्डर के उपर जो डिस्प्यूट चल रहा है वो कहां कहां पे है कितना है और नेपाल के लोग क्यों उसको क्लेम करना चाहते हैं और केपी उली शर्मा और शेर बादर दियूबा और यह जो प्रचंडा है वो इसके बारे में क्या बात करते है तो चलिए पहले वीडियो देखते हैं फिर आपके साथ बात करते हैं तीन बड़ी पाटियां है बिहार में तो कभी इधर से उधर होते रहता है वैसे नेपाल में भी सेम है कंडिशन है अब नेपाल में इन तीन नेता लोग को पहचानी है यह हमारे सेर बाहदुर दहुआ साब यह इंडिया के फेवर में इनके साथ रहते तो इंडिया से ठीक रहता है और यह हमारे केपी सर्मा ओली साब है केपी सर्मा ओली यह चाइना का फेवर करते हैं जादे इनका है पूरा साथ की सरकार चल रही थी दाववा साथ मिलके गड़ बंधन में तो इंडिया से रिलेशन ठीक ठाक थे अभी यहां से गड़ बंधन तूटके प्रचंट साथ की गड़ बंधन हो गई है केपी सर्मा ओली साथ के साथ तो अभी वह प्रो चाइना होते जा रहे हैं लोग तो ओ मेजॉर्टी और माइनॉर्टी के बीच में जब भेदभा होता है तो मेजॉर्टी जो मेजॉर्टी और माइनॉर्टी में तो कई तरह की गवर्मेंट की आइडियोलोजी चलती है वहां पर क्या है कि नेपाली की मेजॉर्टी है माइनॉर्टी में वहां मधेसिया है तो यह तो जैसे भारत में कभी जाती वाद काम करता है कभी माइनॉर्टी मेजॉर्टी काम करता है कभी छेत्र वाद काम करता है तो जिसको जैसे मनुसी तरह से उजीतना चाहते है तो उली साब का क्या है कि इंटी इंडिया सम सेंटिमेंट से उजीतना चाहते कई बार वो एक बार बोले थे कि इंडियन कोरोना जादे खतरनाख है कभी बोलते राम जी हमारे यह जनम दिये थे कई ऐसे इसी उटपटा चीजे थी काफी दरारे आ गई थी अभी मालदीप में मोईजू की सरकार यह भी ना मतलब हला कर रहा है मोईजू कि इंडिया आउट अभी महां पर बहुत जारे दिक्कत है तो हम लोग समझते हैं कि अंग्रेज जब थें तो वो नेपाल के साथ युद्ध किये और एंगलो नेपाली युद्ध हुआ और यह युद्ध की समाप लिखी नदी और इस साइड में महाकाली नदी महाकाली नदी तीमा बनाईगी सुगाली की संधी ओ गए 1816 में यह सब चीजों तो ठीक था यहां पर यहां एक ऐसा एरिया था जिसको लेकर नेपाल कहता है कि यह एरिया इस रेखा के उधर चला गया है वो मेरा है यहां पर इसलिए आप नेपाल के old map में देखेंगें, तो आपको यहां किसी भी तरह की कोई marking देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन वही एरिया यहां देखेंगा तो हलका एक निकला हुआ एरिया देखेंगा, जबकि वह एरिया यहां देखने को आपको नहीं मिलेगा, वही लिम्पया, दूरा काला पानी और लेपुलेक है, उसको हम लोग समझते हैं, यह एरिया कहां आता है, तो नेपाल और उतरा खंड राज के बीच में आएगा, उतरा खंड के पास, इसको हम लोग समझते हैं कि आखिर यह क्या चीज विवाद है, तो यही एरिया यह जो हलका सा नोक निक निकलती है जो पतली साखा है, यह वाला साखा पतली साखा है, और इसी महाकाली नदी की एक साखा निकलती है लिम्पिया धूरा से, लिम्पिया धूरा से और यह मिलके बना लेती है महाकाली नदी यहां पर मिलके, अब प्रॉब्लम कहा रहा है कि अगर इसका उदगम अस् में decide करेगी नदी कि किस के पास ये नदी है तो देखिए ध्यान से तो ये वाला अभी वर्तमान में भारत इसे मान रहा है 1816 में जब सुगोली की संधी हुई थी तो अंग्रेजों ने लिंपिया धुरा वाले इस नदी को कहा था कि ये वाला बॉर्डर रहेगा तो 1816 में जं शंक्याभी नहीधी यहां कोई रहता भी नहीं था लेकिन यहां से छीण से वैपार करना यजे था तो अंग्रेजों ने 1816 के बाद 1816 में इसको माना तो लेपुलेग को माना 1816 में यहां पर तो यह वाले area को मानए तो इसके इधर British East India हो गया इधर ने अज़र नेपाल हो गया उससमें नेपाल ने इस पर कोई आपति जताई ना इस पर कोई आपति जताई तो साल तक कोई आपति नहीं जताया गया अब नेपाल का क्या कहना है कि ये लेपुलेक से ये नदी जो है इसका ओरीजिन हम नहीं मानेंगे हम ये मानेंगे कि हमल ये महाकाली नदी का ओरीजिन ये लिम्पया धूरा से होता है अब अगर इसे नेपाल मान लेगा लिम्पया धूरा से हो रहा है तो लिम्पया धूरा बीच में जगा पढ़ता है क काला पानी और ये जगह पड़ता है आपका लेपुलेख तो लिंपिया धूरा काला पानी लेपुलेख ये पूरा एरिया जो है ये एरिया नेपाल को चला जाएगा अब इसको ओली साहब राष्टी मुद्दा बना के चुनाओं में कुछ फायदा चाहते हैं लोगतंद की ए मेसा से देश के उपड़ में अनमेच्योर ये देशों में देखा गया जैसे इन्डिया में भी देखे ऐगा ना तो एलेक्शन में नब एक 140 कुरोल लोग रहें यहां पर भारतमें कोई तारीफ से एक पार्टी की बुराही कर रहा है किसी एक पार्टी की अरे यार तुम too इसलिए बने हो राजा हटा के इसलिए बनाए गिया था कि अपनी बात पर रहो ना कि कौन सी पार्टी जादे स्कूल खुलवाई किस पार्टी में इनिवर्स्टी जादे आई ना मतलब हम लोग किसी एक party के समर्थक और दूसरे party के कटर भी रोधी हो जाते हैं और ये लोकतंत के नए नवेले लोकतंत जैसे हम लोग का तो 100 साल भी नहीं हुआ है एक देश के लिए 100 साल काफी कम टाइम होता है यहां पे तो maturity कम रहती है तो हमेशा से आप देखेंगे न आज भी लड़ रहे तो यही बात वहां नेपाल में भी वह इसी को मुद्धा बना रहे और वह अगर ले पुले के जगा काल लिंपा धूरा हो गया तो यह नेपाल को चला जाएगा यहां पर यही एक्स्टा एरिया जेगा हलाकि यहां एरिया में कोई रहता नहीं लेकिन भारत के हिसाब से देखेगा, तो यह कोना काफी जरूरी है, क्योंकि इसी पहाड थोड़ा सा डाउन है, और यहां से नेपाल में चाइना जाया सकता है, और यहां हमारा कैलास परवत है, यहां पर कैलास मांसरोबर, वहां हमारा बहुत बड़ा तिर्थ अस्तल है, संकर जी का मुख्यास्थान कैलास परवत ही है यहां पर, तो हमारे लिए यह स्ट्रेटिजिक रूप से जरूरी है, तो नेपाल और भारत के बीच में यह टिंसन बना हुआ है, यही वाला एरिया, हाला कि भारत और नेपाल को इसे सारवजनिक मुद्दाना बना के एक टेबल पर यह इस चीज को, दूसरा, अगर नेपाल बहुत हट धर्मिता अपनाते हुए, इस एरिया को ले लेता है, तो इसे केवलो एक मनोवग्यानिक जीत कर सकता है, क्योंकि नेपाल की ना दुस्मनी चाइना से है ना भारत से, और यहां भारत के लिए दिक्कत होगा, इन केस लेटी और रोटी का रिस्ता कहता है, तो जब कभी भी रिस्तों को हम तराजू लेके तौलेंगे ना, तो कहीं ना कहीं नेपाल के लोगों को भी लगेगा ना, कि काफी जादे मतलब लास होगा, बेटर होगा, इस एरिया को लेंड आफ फ्रेंट्शिब घोसित कर दिजे, कि दोस्ती का जमीन, भाई नेपाल भी रहो यहाँ पे, भारत भी रहो, नेपाल के सेना पर मुख को भारती है सेना अपना सेना पर मुख मानती है, और भारत की सेना भी नेपाल के सेना पर मुख को अपना सेना पर मुख मानते हैं, तो जैसे भारत का कोई सेना पती बनता है तो उसे नेपाल के यहां ओनररी सेना पर मुख बना दिये जाता है और वहां का भी यहां इतना खुश हाल रिस्ता है भारत ने ऐसे कोई लड़ाई नहीं लड़िये जिसमें हमारे नेपाली गोरखा भाईयों ने अपनी सहाधत नहीं दी हो तो इस एरिया को हम लोग वैसे भ आर्स क्लाइमेट है यहां कोई नहीं रहने जाता है तो इसे एरिया फ्रेंड्शिप घोसित कर दिजिए कि भाईया देखिए हमारे सामरी की रूप से जरूरी है आपको भी कोई सामरी की रूप से होगा जरूरी है नेपाल के लोग पटना में आधा चौमिंग का दुगान बीजनर्स ठंडी की दिन में कंबल बहुत सारा नेपाल के लोग यहां के करते फ्रेंड्शिप है यहां पर जब तराजू लेके तो लेंगे तो इसे चाइना को फाइदा होगा और और पर अन्मिच्योर डेमोक्रेसी की यह खराबी होती है चुनाव जीतने के लिए कुछ भी कर दो हमारा तो यह सुझाओ है बाकी देश में उपर लोग बैठे हैं लोगो और नीतियां बनाएगा इस सुगौली संधी में यह वाला तो हो गया महाकाली नदी से जो विवाद का एरिया था मेची नदी साइड में कोई विवाद नहीं है एको बिहार में नया विवा जोरत का होगा यानी गंडख नदी को नेपल में नरायनी नदी पहा जाता हम लोग इसे गंड़क कहते तो इसके इद upbringing में कल पर मथारा तो नरायनी नहीं नरायनी नियुया इधर की और भागματα ढीये तो नेपालिक अ मथा नहीं को रही है है हमारा पूरा जमीन कब जिया रहा है और नेपाल का यही एरिया जो नीचे का थ्वड़ा सा है खेती लाएक है बाकी तो पहाड़ है नदी को रोको लाल ज्ञंडा लगाओ यहां पर इस तॉप नदी नहीं रूक रही है धड़ाधोड इधर भाग रही है इससे नेपाल की जमीन कम होती जारी है और यही पर ब्यवाद आता है चंपारण जीला में एक 다른 सुस्ता जीला तो कि क्या बिवाद हो गिया समझेसे 816 में संदी में सुस्ता दो मी वी बीवाद किया था कि इस नदी के नरायनी नदी हो गया, इसे वो लोग नरायनी नदी कहते हैं, और हम लोग जीप और गंड़क कहते हैं, तो नेपाल के लोग नरायनी नदी कहेंगे, हम लोग उसे गंड़क नदी कहेंगे, यहां जो सुस्ता जगा था, S से सौटकट में लिग देते हैं सुस्ता, तो गूमते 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 इधर चल गई अब भाया नेपाल तो उस पार होता है तो एक समय था जब सुस्ता नदी इधर थी सुस्ता सहर नेपाल में था अब ये नदिया इसे घूम गई है नदिया इसे घूम गई यहाँ पर अब जब नदी ऐसे घूम गई तो सुस्ता वाला आला कि इसे मिल बैठके अच्छे से समझा लेना चाहिए नेपाल को इंडिरिकली भारत के वीजा से लिबरल वीजा पालिसी से बहुत फायदा होता है और हम दोनों लोगों को लिए होता है और इसमें अगर लॉस होगा किसी का तो नेपाल का जादे लॉस होगा फायदा आपको पूरा इसका आइडिया होना चाहिए हाला कि हमारे हिसाब से एरिया जो वीवादित है उसे फ्रेंट्शिप वाला एरिया करके और साय ने रूप से भारत को वहां पर अपनी मजबूत पकड़ बताय रहाना चाहिए यहां पर और नेपाल वगएरा के इस जब जीओ नेपाल की सीमा बिहार से भी लगती है यूपी से भी लगती उतराखंड से भी लगती है तो इस अब के लिए भी आप लोग तयार रहिएगा और यूपी सी के लिए तो बापू सभागार में छे अपरेल नीट वालों के लिए इवनिंग में और यूपी सी वालों के लिए सुबह में 10 बजे तो यह सब लोग बापू सभागार में मिलेंगे वहाँ अब पत्ना में भी आप लोग का UPSC का क्लासे स्टार्ट हो जाएंगे तो सब लोग कमरकस लीजे नीट वाले भी UPSC वाले भी सब लोग और आई होब आप इस ट्रॉपिक को समझे होंगे मिलेंगे नेक्स क्लास में जैहिंद वैल आप लोग कोई रिपोर्ट वेक लिए होगी इंटरस्टिंग लगे होगी एक चीज़ में आप लोग कोई सब शेयर कर दूँ वैसे ये वीडियो सही थी इंडियन मीडिया की इसके अंदर जो बाते की गई थी वह रियल रियालिटी में हमें देखने को मिल रहा है कि व भी नहीं करनी चाहिए दूसरी चीज में आपको यह बता दू नेपाल इस जगह को तब ही क्लेम करें जब उसकी लड़ाई या तो चाइना से हो या तो इंडिया से हो अब उसकी वज़ा बताता हूं अगर नेपाल यह जगह कब्जा कर लेता है मिसाल की तो और इसके उपर अब यह बन कर देगा फिर यह होगा कि आप वहां पर बिजनिस कर पाओगे वहां के लोग यहां पर बिजनिस नहीं कर पाएंगे ट्रेड भी बंदो जाएगी तो प्रॉब्लम भी नेपाल के लिए ही बनती है तो नेपाल को इसमें तोड़ा सोचना चाहिए इस जगह को मै नेपाल इसके उपर बात ना करें, नेपाल बिल्कुल कर सकता है, इसकी जगह है, बट अगर ये कर लेता है, तो नेपाल के लिए फिर प्रॉब्लम्स ज्यादा बढ़ेंगी, मतलब कि आप सब दो समझ सकते हैं, अगर नेपाल ने ये जगह कबजा कर ली, और इसके उपर ये कर दिया, बट अगर वहीं पर इंडिया ने इसके उपर अपकी साथ खुला नहीं रखेंगे, अब बोर्डर पर वीजा पासपोर्ट होगा, तो तब ये लोगों को जाने देंगे, वरना नहीं जाने देंगे, जो आपके मुल्क में ट्रेड हो रहे हैं, वो भी हम बन कर रह आपके मुल्क में जो लोग बिजनिस करने के लिए जा रहे आपके मुल्क वाले हमारे मुल्क में आ रहे वो भी बन कर देंगे तो यह एक जगा जो काला पानी ले पूले कलिंपिया दूर है यह जो टीन एरिया है इस एक वज़ा से नेपाल के लिए चार-पांच प्रॉब्ल ज्यादा होगी तो नेपाल को इसमें सोचना चाहिए वेल जगा तो नेपाल की है और नक्षों के मताबिक भी नेपाल की है इंडियन मीडिया क्या कह रहा था इस कवाले से वह आप लोगों के सार शेयर किया शेयर करना लाजमी था क्योंकि तालुक्त तोड़े बहुत खरा हैं तो हमने वह आपके साथ रिपोर्ट शेयर लाजमी करें अगर आज की वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक लाजमी करेंगा मिलते नेक्स वीडियो में